So now Jio financial services limited, अब देखिए लिस्टिंग होने जा रही है 21 अगस्त को, यानी कि मंडे के दिन, और टाइम नहीं रह गया है। और बहुत सारे सवाल हैं निवेशकों के कि क्या खुलते ही इस स्टॉक को खरीद लें, क्योंकि रिलायंस का डीमर्जर हुआ है और हर ग्रुप में ऐसा नहीं होता है, बहुत लंबे समय बाद हमको ऐसा देखने को मिलता है। तो क्या यहाँ पर पैसे बनने के बहुत ज़्यादा चांसेस यहाँ पर आते हैं? उससे पहले यहाँ पर डेट के ऊपर बात करते हैं, 21 अगस्त यहाँ पर बहुत जल्दी आ गई हो। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये अक्टूबर का टाइम था, अक्टूबर के आसपास एक्सपेक्टेशन थी कि लिस्टिंग होगी, लेकिन उससे उसकी जगह 21 अगस्त को आप मंडे के दिन देखेंगे कि लिस्टिंग हो रही है। तो ये अपने आप में ही एक बड़ी बात है और चौंकाने वाली बात है कि टाइम लग रहा था, उस टाइम को बिल्कुल घटाकर आपके सामने एक फ्रेश टाइम रख दिया गया है। और हो सकता है ये मार्केट के सिनेरियो को बेसिस पर रखा गया हो, क्योंकि मार्केट का सिनेरियो जो है वो काफी ज्यादा उथल-पुथल में है। और यहाँ पर देखेंगे यूएस की डेप्ट यील्ड कैसे बढ़ रही है और बॉन्ड्स आप देखिए बहुत सारा यहाँ पर ना आपको देखने को मिलेगा कि काफी अनिश्चितता है, तो कहीं ना कहीं उसके चलते यहाँ पर नई, अ, जल्दी लिस्टिंग यहाँ पर कराई जा रही होगी। अब देखिए यहाँ पर खबर भी है, बहुत सारी न्यूज़ेस आ चुकी हैं कि म्यूचुअल फंड यहाँ पर 145 मिलियन, अ, डॉलर का यहाँ पर शेयर बेचने को आएंगे। तो यहाँ पर एक लॉक इन पीरियड है, इतनी जल्दी आपके ऊपर शेयर बेचने बिकवाली का असर नहीं पड़ने वाला, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि किस भाव पर आपका लिस्टिंग होनी है, उसके बाद क्या आपको खरीदना चाहिए या नहीं, और किन बातों का ध्यान रखें, और अगर आप खरीदते भी हैं तो फ्यूचर क्या है इसका। अब देखिए Jio financial services का पहले तो दाम आया था एक सौ तैंतीस रुपए, जी हाँ एक सौ तैंतीस रुपए पर डीमर्ज होगा रिलायंस का शेयर, ये खबर आई थी और ये बड़े ग्रुप की तरफ से खबर आई थी। फिर आया एक सौ बासठ रुपए के आसपास होना चाहिए, लेकिन असल में आपका जो डीमर्ज हुआ है वो हुआ है आपका 261.85 पर। और यहां पर सबसे ज्यादा जो बेनिफिशियरी रहेगा वो है जो रिलायंस पहले से होल्ड कर रहे थे, उनको ये फ्री में मिला है, लेकिन जिनको नहीं मिला है वो यहां पर एक्साइटेड है कि यहां पर जैसी लिस्टिंग होगी मैं कूद कर यहां पर खरीदूंगा। तो देखिए राइट जो price था वो आपका यही था 133 से 162। अभी यहां से ऊपर लिस्टिंग हो गई है तो बहुत ज्यादा आप एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकते। मार्केट कैप 2 लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, 2 लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है Jio financial services का। और यहाँ पर ग्रे मार्केट प्रीमियम यहाँ पर देखिए कि क्या चल रहा है। ग्रे मार्केट प्रीमियम ये कह रहा है कि 315 से 325 रुपए के भाव पर लिस्टिंग हुई, जबकि दो सौ इकसठ पॉइंट पचासी पर डीमर्ज हुआ है। तो इतना यहाँ पर आपको गेन देखने को मिल रहा है। तो सिंपल है, यहाँ पर एक चीज तो समझ में ये आ रही है कि प्रीमियम पर लिस्टिंग हो रही है, ऑलरेडी प्रीमियम पर लिस्टिंग हो रही है। अब यहीं पर क्वेश्चन ये आ जाता है कि आपको ये खरीदना चाहिए या नहीं, जो नए लोग हैं वो खरीद कर बैठ जाएं या नहीं। बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहने वाला है क्योंकि प्रीमियम पर लिस्ट होने वाला है। इसके साथ साथ मैं अब यहाँ पर बहुत नोटेबल बात बताने वाला हूँ, इसको ध्यान से सुनिए, उसके बाद डिसाइड करिएगा कि आपको खरीदना है या नहीं खरीदना है। देखिए सिंपल है, रिलायंस के जो Jio financial services है, क्या आपने उसकी नेट सेल्स और नेट प्रॉफिट देखा? नहीं देखा होगा।
राइट। हम कहते तो हैं कि बजाज फाइनेंस को बिल्कुल बीट कर देगा, कैसे बीट कर देगा? अभी तो बिजनेसेस जो है वो स्टार्ट भी नहीं हुए। अगर आप देखें तो रिलायंस का 6% ट्रेजरी शेयर्स जो है वो jio financial services के पास है, jio financial services लिमिटेड के पास है, जिसकी कुल वैल्यू 1.20 लाख करोड़ है। जबकि आपका अगर 320-340 रुपए के भाव पर लिस्टिंग होगी तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हाई प्रीमियम पर होने वाली है। और यहाँ पर अभी 261 के हिसाब से 2 लाख करोड़ का लग रहा था, लेकिन अब तो ये और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। पॉसिबल है कि दो बीस, दो तीस, अ, two point two thirty lakh crore के आसपास की लिस्टिंग होगी। तो फिर आपके लिए बचा क्या? यही तो मेन बात है जो कि आपको समझना चाहिए। कूदिए मत, कूदिए मत यहाँ पर कि आपको तुरंत ही खरीदना है। वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनाइए। ये जो बेनिफिट है वो जो पुराने निवेशक हैं रिलायंस के उनको मिल रहा है, लेकिन आप नए निवेशक बनने की ओर हैं और आपको प्रीमियम नहीं मिल रहा है, ये आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर फंसने जैसे चांसेस होंगे। ऑलरेडी प्रीमियम पर लिस्ट हो रही है। पहले 168 का भाव लगा रहे थे कि लिस्ट डीमर्ज हो रहा तो 168 के भाव पर हुआ, 261 पर, 261 पर हुआ। अब तीन सौ पंद्रह, तीन सौ चालीस के आसपास का भाव बता रहे हैं ग्रे मार्केट में कि लिस्टिंग होगी, तो ऑलरेडी वो प्रीमियम पर लिस्ट हो रही है, तो फिर आपकी जगह कहां पर बची है? और 6% के हिसाब से यहां पर आपका वैल्यू तय हो रही है, लेकिन असल में बिजनेस जो कोर बिजनेस रहेगा उस कंपनी का वो अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। उसके लिए यहां पर डील्स करी गई हैं, जैसे म्यूचुअल फंड आएगा रिलायंस jio financial services में, लैंडिंग करेंगे, हाउसिंग फाइनेंस, इन सब के लिए टाई अप करे जा रहे हैं, बड़े-बड़े लोगों से टाई अप करे जा रहे हैं ताकि पैसे की बिल्कुल भी कमी ना पड़े। और jio financial services ने किसी छोटे मोटे से टाई अप नहीं किया, ब्लैक रॉक से टाई अप किया है म्यूचुअल फंड के लिए, लैंडिंग्स के लिए। तो इतना बड़ा यहाँ पर सेटअप किया जा रहा है और ये सब कुछ डिजिटली वेस्ट करेंगे। तो कुल मिलाकर हमारा तो यही है कि अभी ये सब शुरुआत है और शुरुआत में ही बहुत सारे एनालिस्ट जो हैं वो एक एक पक्ष पे आ गए हैं कि जैसे अब नया प्लेयर आ रहा है तो बहुत बेनिफिट होगा, ये होगा, वो होगा। लेकिन असल में क्या हुआ था हाथवे केबल और डेन नेटवर्क में, क्यों इतना बड़ा बेस जो है ना वो बन नहीं पाया? जरा आप ये समझिए, केबल टीवी में हर कंपनी खरीद ली गई थी रिलायंस की तरफ से, जियो ने वहां पर आके खरीद लिया, राइट। हाथवे केबल का सोलह रुपए का भाव चल रहा शेयर का, जहां पर खरीदा उससे भी निचले लेवल पर चल रहा है। डेन नेटवर्क चल ही नहीं पाए, ये दोनों स्टॉक्स चल ही नहीं पाए, कुछ भी न्यूज नहीं आई। तो ये आप इस चक्कर में मत रहिए कि रिलायंस की कंपनी है तो ये बिल्कुल आपको धांसू रिटर्न देगी, जबकि ऐसा नहीं होता है, जबकि ऐसा नहीं होता है। ये हमारी और आपकी बनाई हुई बातें होती हैं ताकि थोड़ा सा एक बज क्रिएट किया जाए, सिर्फ और सिर्फ ये बज है, बाकी कुछ भी नहीं है। असलियत तो यहाँ पर कुछ और है। ये सब लिस्टिंग जो है ना, ये इतनी प्रीमियम पर लिस्टिंग, ये सब ये ट्रेजरी शेयर्स की वजह से है कि इनके पास इतनी होल्डिंग है और उसी बेसिस पर इनका मार्केट कैप है। लेकिन अगर मेन बिजनेस देखा जाए jio financial services का, तो अभी तक को शुरुआत ही नहीं हुई कि कहाँ पर लोन बांटना है, किस तरीके से करना है, क्या टेक्नोलॉजी यूज करनी है।
सब कुछ अभी बाकी है। तो ये सारा का सारा जो है ना वो आपका सिर्फ और सिर्फ ट्रेजरी शेयर्स की जो वैल्यू है उसके बिहाफ पर हो रहा है और प्रीमियम पर लिस्टिंग हो रही है। तो ज़रा सावधान रहें, ये तो कहने की बात है। तो वेट एंड वॉच का यहाँ पर स्ट्रेटजी अपनाएं। ज़रूरत से ज़्यादा यहाँ पर लिस्टिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा हो रही है, जबकि आप ध्यान रखिएगा टेन परसेंट का डिस्काउंट रहता है होल्डिंग कंपनी के अंदर, टेन परसेंट का डिस्काउंट रहता है और प्रीमियम पे आ रहे हैं, तो वो टेन परसेंट डिस्काउंट कहाँ पर होगा, कैसा होगा, कुछ नहीं पता है अभी। अभी सारी चीज़ें क्लियर है ही नहीं। रियलिटी यही है, वास्तविकता यही है। और ऑलरेडी आप ये बताओ कि अगर ये दो ढाई लाख करोड़ के मार्केट कैप वाली कंपनी पहले से ही लिस्ट हुई है तो आपकी कमाई कहाँ होगी, जबकि कोई नेट सेल, कोई नेट प्रॉफिट का कुछ भरोसा है नहीं, किधर क्या है, सब कुछ स्टार्टिंग लेवल पर है। खिंचेगा तो स्टार्टिंग में खिंचेगा तो, लेकिन क्या लगता है इतनी जल्दी जगह बन जाएगी? और अगर जगह बन भी जाएगी तो आपको कमाने का मौका कहाँ मिलेगा, कहाँ कमाई का मौका है? बजाज फाइनेंस का मार्केट कैप चार लाख पाँच लाख करोड़ के आसपास का है, उसमें आप देखिए तो आधे पर तो ये पहले से आ, आ गए हैं, इतना बड़ा मार्केट कैप हो गया है पहले से ही, जबकि अभी तो शुरुआत नहीं, बजाज फाइनेंस तो धीरे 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 चला है, तब जाके उसमें रिटर्न भी बना है। ये ऑलरेडी इतने बड़े मार्केट कैप के साथ आ रही है कि रिटर्न कहाँ बनने वाला है, ये एक समझने वाली बात है। तो ये बहुत बड़ी बात है जो कि आपको थोड़ा सा आप समझ में आ रहा होगा कि करना क्या है, ये सोचने वाली बात है। ऑलरेडी पहले ही इतनी बड़ी लिस्टिंग हो रही है, आपकी जगह कहाँ बनेगी, ये सबसे बड़ी बात है, आपकी जगह है किधर? <laughs> तो ये एक नए इन्वेस्टर को समझना चाहिए। खैर जो भी हो, आपको जो भी डिसीजन लेना हो फिलहाल, लेकिन अभी थोड़ा वेट एंड वॉच में रहिए, लिस्टिंग हो जाने दीजिए, कितना पी रेशियो है, कितना इंडस्ट्री भी है, यहाँ से लिस्टिंग डबल नहीं हो जाएगा। डबल अगर हो भी गया तो उसमें कमाने का मौका किसी को भी नहीं मिलेगा। उसमें ऑलरेडी वो इतना महंगा हो चुका होगा कि उसे किसी को, कोई बड़े फंड्स जो हैं उन्हें भी पसंद नहीं करेंगे। तो ये यहाँ पर ना पूरी बात रहती। तो कुल मिलाकर वेट एंड वॉच अपनाएं कि हो क्या रहा है, लिस्टिंग हो जाने दीजिए, उसके बाद क्या हो रहा है। लिस्टिंग एक बार हो जाए फिर हम बजाज फाइनेंस से भी बिल्कुल कंपैरिजन कर लेंगे और उससे हम सारी चीज़ें समझेंगे कि बजाज फाइनेंस से बेनिफिट उठाया जाए या jio financial services से बेनिफिट उठाया जाए। तो ये तो कहने की बात है कि बॉस आ चुका है और वो आ चुका है, ये आ चुका है, लेकिन असल में केबल की दुनिया में हमने देखा कि कुछ नहीं हो पाया, कुछ नहीं हो पाया। आप देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। सो उम्मीद है आप इस बात को समझेंगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और आप वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।